नमस्कार, आशा सिंह के किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी गर्मी से बचने के लिए आम का पन्ना कितना जरूरी है और बहुत ही फायदा करता है, और उसका बहुत ही सरल तरीका मैं आपको बना के दिखाऊंगी। इसमें मुख्य सामग्री आम है और ये है पुदीना, Mint जिसे बोलते हैं, और थोड़ा आइस क्यूब है, वन फोर्थ चम्मच ब्लैक पेपर है, काली मिर्च, वन फोर्थ चम्मच साल्ट है, नमक, ये भुना हुआ जीरा है आधा चम्मच, आधा चम्मच ब्लैक साल्ट है, काला नमक, और चीनी है। ये दो तरह से बनता है, मीठा और नमकीन। उसे मैं आपको बना के दिखाऊंगी। आम आम का आपको बना के दिखाती हूँ। इस तरह से इसका ये निकाल दीजिए और कुकर में उबाल लीजिए। सबसे पुराना तरीका है, लोग पहले भून के बनाते थे, अब उबाल के बनाते हैं। इसको छील करके काट करके भी आप बना सकते हैं, लेकिन सबसे आसान तरीका जो है वो मैं आपको बताती हूँ। मैंने ढाई सौ ग्राम मैंने आम ले लिया है। मैंने कुकर में आम रख दिया है। अब मैं इसमें पानी डालूंगी। हाँ, कुकर में मैंने ढक्कन लगा दिया है और गैस जला के इसे पाँच मिनट के लिए उबाल दूंगी। एक सीटी हो जाए तो आप इसको धीमा कर दीजिए और थोड़ी देर बाद गैस बंद कर दीजिएगा। इसको इस तरह से आप छील लीजिए पूरा आम। इसका छिलका फेंकिएगा मत। आम को मैंने ठंडा करके इस तरह से आम का पल्प तैयार कर लिया है। अब मैं इसे दो चम्मच, आप पल्प तैयार करके फ्रिज में भी रख सकते हैं, जब बनाना हो तब इसको आप निकाल लीजिएगा। मैंने पुदीना का इस तरह से पेस्ट बना के तैयार करके रखी हूँ, वो मैं डाल देती हूँ, क्योंकि तुरंत पीसने में उतना पतला नहीं हो पाता है। ये थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर है, इसी से टेस्ट इसका अच्छा आता है। ये ब्लैक साल्ट है, नमक काला है, वो पड़ेगा थोड़ा। भुना जीरा, ब्लैक पेपर, काली मिर्च है, थोड़ा सा डाल दीजिए। और ये नमक है और ये शुगर है। अपने स्वादानुसार इसे कम और ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। अब इसमें मैं आइस क्यूब डाल दूंगी, दो तीन।
फिर इसको सबको एक साथ मिला लूँगी और थोड़ी सी ताज़ी Mint की पत्तियाँ डालूंगी। क्रश हो जाएगा बस, इससे स्वाद इसका बढ़ जाएगा। अब सबको मैं एक साथ मिला करके पीस के आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने इसका पेस्ट तैयार कर दिया, जो मैंने अभी आपको दिखाया था। आम है इसमें, पुदीना है और सारे मसाले हैं, सबको डाल करके मैंने इस तरह से मिक्सी में पीस लिया। अब मैं इसको एक गिलास में निकाल करके इसका पन्ना बना के आपको दिखाती हूँ। जितना आपको बनाना है उतना पेस्ट आप डाल दीजिए। मैंने दो चम्मच डाला है, आपकी इच्छा हो तो थोड़ा और बढ़ा लीजिएगा। अब इसमें मैं थोड़ा सा आइस क्यूब डालती हूँ, ठंडा पानी डाल के तैयार करते हैं। जैसे पतला चाहिए तो पानी और डाल दीजिएगा, अगर आपको थोड़ा सा गाढ़ा पीना है तो इस तरह पीजिए। ये गर्मियों में बहुत फायदा करता है। देखिए मेरा ये बनके तैयार हो गया है आम का मीठा पन्ना। अब इसमें मैं थोड़ा सा नींबू का दो चार बूंद डाल दूंगी, इससे इसका टेस्ट बढ़ जाता है। और इसमें थोड़ा सा पुदीने की पत्तियां जो होती हैं आप क्रश करके डाल दीजिए, अगर डालना है तो, नहीं तो नहीं डाल सकते। अच्छा लगता है गर्मियों में आदमी धीरे धीरे करके अपना पीता है। और ये देखिए मेरा बन करके तैयार हो गया, कितना नेचुरल कलर है। पुदीने की पत्ती से इसका कलर बहुत अच्छा आया है। मेरा स्वादिष्ट पन्ना बनके तैयार है मीठा, जो कि स्वाद से भरपूर है और ये गर्मियों में बहुत फायदा करता है और पानी की मात्रा भी आपका ठीक रखेगा और पेट के लिए बहुत फायदा करता है। एक बार जरूर ट्राई करिए। आम का खट्टा मीठा पन्ना बनके तैयार है। अगर आपको पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। Thank you.